आदाब दोस्तों, पिछले कुछ टाइम से Indian Punjabi industry काफी डाउनफॉल का शिकार है और इसके पीछे की रीजन है इनके एक्टर, डायरेक्टर और सिंगर्स पर लगने वाले चंद एलिगेशंस, जिनके अंदर ये कहा जा रहा है कि इनके कुछ लोग या तो खालिस्तानी तहरीक का डायरेक्टली हिस्सा हैं या फिर इनको बढ़ चढ़कर सपोर्ट कर रहे हैं और Khalistani organizations को सपोर्ट करने की वजह से इन लोगों से लोग नफरत तक करने लगे हैं। लेकिन इन बातों के अंदर कितनी सच्चाई है और इसके पीछे क्या रीजंस हैं, इसकी बात डिटेल में आज की इस वीडियो के अंदर करेंगे। अगर आपने अभी तक Halcyon Era को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेक श्योर सब्सक्राइब। इस वीडियो के अंदर हम चार चीजों के ऊपर मेनली बात करेंगे। उसके अंदर अगर सबसे पहली चीज को देखा जाए तो यही आती है कि क्या ये लोग वाकई khalistan को सपोर्ट करते भी हैं या नहीं। इसके प्रूफ में मैं आपको पांच ऐसे सिंगर्स का डाटा दूंगा जो कि बिल्कुल लीगल था और इनकी मदद से साबित हुआ कि ये डाटा एग्जैक्ट है और ये लोग खालिस्तानी एजेंडा को सपोर्ट कर रहे हैं। जिसके बारे में सबसे पहला नंबर शुभ का आता है। शुभ एक ऐसे सिंगर हैं जो कि कनाडा के अंदर बैठकर सॉन्ग रिलीज कर रहे थे और उनके सॉन्ग INDIA के अंदर सुपर डुपर हिट जा रहे थे, लेकिन उन्होंने हाल ही के अंदर INDIA में एक शो करने का ऐलान किया तो उस शो का बाइकाट किया गया और उसको कैंसिल आउट कर दिया गया। इसके पीछे की एक रीजन ये थी कि इन्होंने रिसेंटली एक मैप अपलोड किया था अपने इंस्टाग्राम अकाउंट के ऊपर, जिसके अंदर इन्होंने INDIA और khalistan की मैप को अलग-अलग शो करवाया था और उन्होंने khalistan की सपोर्ट के अंदर इतना बड़ा स्टेप लिया, इसकी वजह से इनके शो को INDIA के अंदर कैंसिल कर दिया गया। दूसरे नंबर पर नाम आता है इंदरपाल मोगा का। इंदरपाल मोगा ने 2021 के अंदर अपना डाकू सॉन्ग रिलीज किया था। ये गाना कुछ खास हिट नहीं हुआ था, लेकिन 2022 के एंड के अंदर जाकर इस गाने को काफी व्यूज लगने लगे, क्योंकि ये गाना रील्स पर चल चुका था और रील्स पर चलने के बाद इस गाने को 200 मिलियन से ज्यादा व्यूज लग चुके हैं। इसके लिरिक्स भिंडरावाले के ऊपर बनाए गए थे और भिंडरावाले को INDIA के अंदर एक गैंगस्टर डिक्लेयर किया गया था और ऑपरेशन ब्लू स्टार के अंदर इसको कत्ल कर दिया गया था। लेकिन इसकी स्पीच को डायरेक्टली प्ले किया गया इस डाकू सॉन्ग के अंदर, जो कि खास तौर पर इस चीज को जाहिर कर रहा था कि भिंडरावाले के ये लोग सपोर्टर हैं जो कि खालिस्तानी थे, यानी कि khalistan को एक दफा फिर से यहां पर सपोर्ट किया जा रहा था। तीसरे नंबर पर नाम आता है बिग बर्ड का, जो कि पंजाबी गानों के मशहूर प्रोड्यूसर हैं। इन्होंने मशहूर गाने सो हाई, सेम बीफ और सरकार जैसे गानों को प्रोड्यूस किया था, जिनके व्यूज 300 मिलियन से भी ज्यादा हैं और अगर इनके कलेक्टिव व्यूज को देखा जाए तो 700 मिलियन से ज्यादा व्यूज बनते हैं। लेकिन इनको प्रोड्यूस करने वाले बिग बर्ड ने पोस्ट करते हुए कहा कि I am a Punjabi not Indian, जो कि साफ तौर पर फिर से खालिस्तानी सपोर्टर था और khalistan को सपोर्ट करते हुए नजर आ रहा था। अगर फीमेल एक्टर्स की बात की जाए तो इस मामले के अंदर वो भी पीछे नहीं हटी। एक सिंगर जो कि हार्डकोर हैं, उन्होंने भी अपनी वीडियो के अंदर यही कहा था कि नरेंद्र मोदी अगर चाहें तो मेरे साथ रिंग के अंदर आ सकते हैं। उनको गुरपतवंत सिंह के साथ मल्टीपल टाइम देखा गया है। गुरपतवंत सिंह इस वीडियो के अंदर ये कह रहे थे कि 15 देशों के अंदर वो अपने khalistan का झंडा लहराने वाले हैं। उस वक्त भी उनके साथ हार्डकोर वीडियो के अंदर मौजूद थी, जो कि साफ तौर पर खालिस्तानी सपोर्टर बनकर कनाडा के अंदर रह रही हैं। इसी तरह दूसरे सिंगर भी पीछे नहीं हटे और Jazzy B ने अपना सॉन्ग पुत सरदार दा रिलीज किया था, जिसके अंदर भी यही लिरिक्स यूज किए गए थे और दिल्ली को बार बार ललकारा जा रहा था। जिसके बाद अगर बात की जाए अफसाना खान की, और इन्होंने दूसरे सिंगर्स के साथ मिलकर एक सॉन्ग रिलीज किया जिसके अंदर पांच से छह सिंगर्स नजर आ रहे थे। इस सॉन्ग के अंदर भी बार बार दिल्ली को ललकारा गया और सेम लिरिक्स का यूज किया गया था। लेकिन इनके बाद कुछ ऐसे सिंगर्स की बारी आती है जो कि डायरेक्टली सपोर्ट नहीं करते khalistan को, लेकिन वो किसी ना किसी बहाने से इस ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा बनते रहते हैं। अब उनके बारे में थोड़ी सी बात करते हैं, जिसके बाद हम अगले क्वेश्चंस की तरफ जाएंगे। 2020 की फार्मर प्रोटेस्ट के दौरान Diljit Dosanjh जाकर फार्मर्स के कैंप को ज्वाइन करते हैं, जिसके बाद उन लोगों के दरमियान जाकर बैठ जाते हैं और वहां पर एक करोड़ रुपए दान भी करते हैं। यहां इन लोगों की मदद करने के बाद Diljit Dosanjh का मामला क्लोज नहीं होता और इनकी लड़ाई कंगना रनावत के साथ चल पड़ती है। ट्विटर के अंदर इन दोनों के दरमियान वॉर चल रही थी, जिसके अंदर कंगना रनावत लास्ट में सिर्फ एक चीज कहती हैं। वो कहती हैं कि अगर ये खालिस्तानी सपोर्टर नहीं है तो एक दफा ट्वीट करके सिर्फ इतना कह दें कि khalistan को सपोर्ट नहीं कर रहे और इनका इन मामलात के साथ कोई लेना देना नहीं है। लेकिन Diljit Dosanjh इसका कोई भी जवाब नहीं देते और इसके बाद कोई भी पोस्ट करते हुए नजर नहीं आते, जिसकी वजह से ये भी एक तरह से इस एजेंडे का हिस्सा बन जाते हैं। लेकिन उसके बाद मामला इधर तक भी नहीं रुकता। Sidhu Moosewala जिनके बारे में बात नहीं करना चाह रहा था, अगर उनके सॉन्ग की बात करना चाहता तो मैं कर सकता था, लेकिन उनके एक सॉन्ग की बात यहां पर करनी पड़ेगी, क्योंकि जो लोग इस एजेंडे को सपोर्ट नहीं कर रहे थे उनके खिलाफ भी Sidhu Moosewala बोल पड़े थे। Sidhu Moosewala का एक सॉन्ग रिलीज हुआ था जिसके अंदर इन्होंने कहा था दल्ले होमलैंड बड़े ताही यार पिंड रहंदे ने। इसके अंदर ये लिरिक्स इस तरह से यूज किए गए थे कि फार्मर प्रोटेस्ट 2020 के दौरान कुछ लोग होमलैंड के अंदर रह रहे थे और वहां से बाहर नहीं आए थे। वहां पर आकर इंटरव्यू करने वाले सोशल मीडिया पर्सन ने आकर लोगों से कहा कि आप लोगों की मदद से ये लोग मिलियंस के अंदर व्यूज ले रहे हैं, लेकिन ये लोग आपको सपोर्ट करने के लिए बाहर ही नहीं आ रहे, जिसकी वजह से Sidhu Moosewala ने अपने लिरिक्स ये यूज किए और इसकी वजह से इन लोगों को बुरा भला कहना भी शुरू कर दिया। अब हम बात करते हैं दूसरे पर्सपेक्टिव से कि किस तरह से ये लोग INDIA के लिए बहुत बड़ा खतरा बन चुके हैं। असल के अंदर ये सिंगर्स और इनकी एंटरटेनमेंट देखने में बहुत अच्छी लगती है। इनकी controversies को भी हमने मल्टीपल टाइम देखा होगा, जैसे कि कंगना रनावत और Diljit Dosanjh के दरमियान जो क्लैप हुआ था उनको तमाम लोगों ने रिपीट पर देखा, उसको एंजॉय कर रहे थे। लेकिन अगर इन चीजों को रियलिटी के अंदर देखा जाए तो बहुत खतरनाक बनकर सामने आती हैं। INDIA के अंदर तो नहीं, लेकिन कनाडा के अंदर इनकी कई organizations बन चुकी हैं। इनकी सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन Sikhs for Justice है, जिसके चीफ खुद गुरपतवंत सिंह हैं, जिनके बारे में मैंने स्टार्ट के अंदर बात की थी, जो कि हार्ड कोर के साथ भी वीडियो के अंदर खड़े हुए थे। अब उनका काम यह है कि उन्होंने आगे मजीद ऐसी organizations बनवाई जो कि INDIA के अंदर मल्टीपल टाइम्स अटैक करवा चुकी हैं। इन लोगों के ऊपर काफी टाइम केसेस भी किए गए हैं। हरदीप सिंह जो कि Khalsa Tiger Force के चीफ थे, उनका कत्ल हुआ कनाडा के अंदर, उनके ऊपर 14 एफआईआर दर्ज थी INDIA के अंदर। उन्होंने कई धमाके करवाए थे, कई लोगों को कत्ल करवाया था, जिसकी वजह से उनको INDIA के अंदर गिरफ्तार करने के बारे में ऑर्डर थे। उनके ऊपर 10 लाख इनाम भी रखा गया था। वो सिर्फ और सिर्फ इसी वजह से था कि उन्होंने इस तरह के कांड INDIA के अंदर किए हुए थे।
इससे भी बड़ी चीज जो हमें देखने को मिलती है वो छोटी ऑर्गेनाइजेशंस के साथ इन बड़ी ऑर्गेनाइजेशन का लिंक होना है। जैसा कि INDIA के अंदर बम्बीहा गैंग और बिश्नोई गैंग मौजूद हैं। ये ऐसे गैंग्स हैं जिनके ऊपर मल्टीपल केसेस हैं, इनको कई दफा जेल भी भेजा जा चुका है। जैसा कि हमने देखा था कि लॉरेंस बिश्नोई ने Sidhu Moosewala को कत्ल किया था और उनको जेल के अंदर डाला गया। हालांकि वो पहले भी कई दफा जेल के अंदर जा चुके हैं, लेकिन वो बाहर आ जाते हैं सिर्फ और सिर्फ इसी वजह से कि उनका गैंग बहुत बड़ा हो चुका है और INDIA के अंदर अपने बड़े बड़े बिजनेस भी कर रहा है, जिसकी वजह से ये सिंगर इनके साथ अटैच होकर इनसे सिक्योरिटी लेते हैं। करतार चीमा को एक दफा गिरफ्तार किया गया और इनसे ये पूछा गया कि ये सिक्योरिटी एजेंसी को इतने पैसे क्यों दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि मुझे इस एजेंसी सिक्योरिटी प्रोवाइड करती है, लेकिन वो एक खालिस्तानी एजेंसी थी जो कि इनको सिक्योरिटी के नाम पर इनसे पैसे ले रही थी और इनको रिटर्न पर ऐसी सिक्योरिटी दे रही थी जो कि नाकाबिले कबूल थी। इनके बड़े बड़े इवेंट्स करवाए जा रहे थे उनकी मदद से और उनकी सपोर्ट की मदद से ये बहुत बड़े बड़े कांड भी कर पा रहे थे। बात करते हैं कि जो लोग इनको सपोर्ट नहीं करते उनको ये किस तरह से मजबूर करते हैं कि इन लोगों को सपोर्ट किया जाए। 2018 के अंदर एक सिंगर थे परमीश वर्मा, जिनके ऊपर गोलियां चलाई गई थी, उनको जख्मी कर दिया गया था। उन्होंने इसके बाद भी इस केस के ऊपर कुछ नहीं कहा। मैंने उनकी बहुत सारी पॉडकास्ट देखी, उनके गाने सुने, लेकिन उन्होंने कहीं भी इसके बारे में शॉर्ट नहीं किया, इसके बारे में कुछ भी बोला नहीं। लेकिन Sidhu Moosewala के बाद अगर देखा जाए तो परमीश वर्मा को भी गोलियां मार पर जख्मी किया गया था और इसके पीछे की रीजन यही थी कि उन्होंने इन लोगों को सपोर्ट नहीं किया था। परमीश वर्मा के बाद बहुत सारे ऐसे सिंगर्स थे जिन्होंने उल्टा पुल्टा बोला था, जैसे कि होमलैंड के बारे में मैंने आपको बताया कि होमलैंड के ऊपर रहने वाले लोगों के बारे में काफी बातें की गई थी Sidhu Moosewala की तरफ से, और खुद Sidhu Moosewala भी किसी कंट्रोवर्सी का शिकार होकर कत्ल हुए थे इसी साजिश के अंदर। Subscribe the channel for more videos. Thank you, I love you to be with us.